तो उस दिन हम पढ़ रहे थे sipahi ki ma, जिसमें किसी कारणवश वो छूट गया था, अधूरा था, उसको आज हम पूरा करेंगे। बिसनी कहती है, तू उठ, चारपाई पर लेट जा, मैं तेरे लिए दूध गर्म करती हूँ। मानक, दूध नहीं पानी। और यही, वह अभी यहाँ आ जाएगा, जल्दी उधर देख, अंधेरे में वह आ तो नहीं रहा। मानक कहता है, दूध नहीं पानी चाहिए मुझे, और यही, वह अभी यहाँ आ जाएगा, जल्दी उधर देखो, वह यहाँ आ तो नहीं गया। बिसनी व्याकुलतापूर्वक बाहर की ओर देखती है। बिसनी कहती है, नहीं बेटे, कोई नहीं है, तो यूं ही घबरा रहा है, उठ आराम से चारपाई पर लेट जा। बिसनी कहती है, नहीं बेटे, कोई नहीं है, तू उठ, तो यूं ही घबरा रहा है, तो उठ आराम से चारपाई पर लेट जा। मानक कहता है, नहीं नहीं, मुझे पानी चाहिए। बिसनी पल भर असमंजस में रहकर उसे छोड़कर उठ खड़ी होती हैं और अंदर चली जाती हैं। दो क्षण बाद वह पीतल के गिलास में पानी लिए हुए बाहर आती हैं। उसके हाथ कांप रहे हैं। बिसनी के जो हाथ है वो कांप रहे हैं। बिसनी, ये ले बेटे पानी पी। बिसनी कहती है, ये ले बेटे पानी पी, आराम से पीना, छोटा छोटा घूंट करके, मेरे हाल पानी पेट में जाकर लगता है, पहले थोड़ा कुछ खा लेता। ये लो बेटे पानी, आराम से पीना, पहले थोड़ा कुछ खा लेता तब पीता पानी, तो शरीर में भी लगता। बिसनी कहती है। मानक कहता है, नहीं, मेरी भूख मर गई है माँ, मुझे अब भूख नहीं लगती, पानी दो मुझे। बिसनी गिलास लिए हुए उसके पास बैठ जाती है। मानक गिलास उसके हाथ से लेकर गटागट पानी पी जाती है, पी जाता है। उसी समय किसी का हास्य स्वर सुनाई देता है। जब ये मानक पानी पीने लगता है तभी उसको किसी का आवाज़ सुनाई देता है। मानक के हाथ से गिलास छूट जाता है। जब ये वो आवाज़ मानक सुना, उसका आवाज़ गिलास जो है हाथ से छूट गया। वह बाहर की ओर देखता है, इधर उधर इधर उधर अंधेरे में एक बंदूक का कुंदा चमकता है। उधर जो है एक बंदूक का कुंदा वो चमक रहा है। मानक सर सर सरक कर माँ के नज़दीक हो जाता है। बिसनी उसे बाहों में समेट लेती है।
मानक कहता है, यही, यह वही है, वह देख माँ। मानक कहता है, यह वही है, वह देख माँ, वह आ गया है, वह देख। अंधेरे में बंदूक का कुंदा आगे की ओर बढ़ता है, साथ फिर हास्य स्वर सुनाई देता है और फौजी लिबास में एक और आकृति प्रकट होती है। बिशनी मानक को हाथ साथ सटा लेती है। अब आने वाले सिपाही पास आकर हंसता है। अंधेरे में बंदूक का कुंदा उसके पास आ रहा है, मानक के पास। उसी समय एक आवाज़ सुनाई देता है और एक आकृति फौजी के लिबास में आता है, प्रकट होता है। बिशनी मानक को साथ सटा लेती है। बिशनी जो है मानक को अपने साथ सटा लेती है। आने वाला सिपाही पास आकर हंसता है। मानक के पास आकर वो सिपाही हंसता है। सिपाही कहता है, तू इसे गोद में लिए बैठी है, देखती नहीं यह मुर्दा है। सिपाही कहती है, कहता है, तो इसे गोद में लिए बैठी है, देखती नहीं यह मुर्दा है। बिशनी सिर से पांव तक सिहर जाती है। मानक उठाने के लिए जदोजहद करता है। मानक को उठाने के लिए वह जिद करता है। मानक, यह उठ, यह झूठ कहता है। मानक कहता है, यह झूठ कहता है, मैं मुर्दा नहीं हूँ, मैं हिल डुल सकता हूँ, मैं बात कर सकता हूँ, मैं मुर्दा नहीं हूँ। बिशनी उसे और सा, और साथ सटा कर अस्वस्थ स्वर में, हाँ बेटे, तेरी जान के साथ मेरी जान है, मैं जीता हूँ तो तू तो तुझे कैसे कुछ हो सकता है। सिपाही बंदूक का कुंदा मानक के पास ले जाता है और सिपाही, इसे कैसे कुछ हो सकता है, मैं अभी इसका शरीर गोलियों से छलनी कर दूंगा। सिपाही कहता है, इसे कैसे कुछ हो सकता है, मैं अभी इसकी शरीर को गोलियों से छलनी कर दूंगा, फिर मैं इसकी लाश ले जाकर जंगल में चील और कौओं के आगे डाल दूंगा। हंसता है और बंदूक का कुंदा मानक के बहुत निकट कर देता है। बिशनी कुंदा हाथ में हाथ से पकड़ लेती है। मानक खड़ा होने की चेष्टा करता है पर लुढ़क कर बिशनी की गोद में गिर जाता है। बिशनी उसे अच्छी तरह छाती से लगा लेती है। सिपाही बंदूक का कुंदा उसके हाथ से छुड़ा कर उसे घूर कर देखती है। तो इसे बचाना क्यों चाहती हैं, तो इसकी क्या लगती है? बिशनी, मैं इसकी माँ हूँ, मैं तुझे इसे मारने नहीं दूंगा। सिपाही, तो इसकी माँ है, इसे उसे भी घूर कर देखकर उसे भी घूर कर देखकर कहता है, तो इसे इसकी माँ है, पर तू देखने में तो इस बहसी की माँ नहीं लगती। तुझे पता है यह लड़ाई में वहशियों की तरह गोलियां चलाता है। इसने न जाने कितने सिपाहियों की जान ली है। यह इंसान नहीं जानवर है और तू कहती है कि तू इसकी माँ है। बिशनी, मैं इसकी माँ हूँ। मेरा बेटा वहशी नहीं है। इसने किसी की जान नहीं ली है। यह किसी की जान नहीं ले सकता। यह तो ये यह तो मरता हुआ कबूतर भी आंखों से नहीं देख सकता। मैं इसे लड़ाई पर नहीं जाने दूंगी। यह घर में मेरे पास रहेगा। सिपाही, यह घर में रहेगा? मगर यह तो हजारों का दुश्मन है और हजारों इसके दुश्मन। वे इसको खोज रहे हैं, वे इसकी जान लेना चाहते हैं। मानक को पैरों से ठोकर मारकर, अब इसकी जान नहीं बच सकती। मैदान में हजारों सिपाही मर रहे हैं। यह वहाँ जाएगा तो भी मरे जाएगा और यहाँ रहेगा तो भी मारे जाएगा। फिर मानक को ठोकर मान मारने लगता है, पर बिशनी उसका पाँव पकड़ लेती है। बिशनी, नहीं, तू इसे नहीं मार। देख इसका शरीर कितना घायल है। तू भी तो आदमी है, तेरा भी घर बार होगा, तेरी भी माँ होगी। तू माँ के दिल को नहीं समझता। मैं अपने बच्चे को अच्छी तरह से जानती हूँ। यह दिल का बहुत भोला है, इसकी किसी के साथ दुश्मनी नहीं है। सिपाही हंसता है। सिपाही, इसकी किसी के साथ दुश्मनी नहीं है। यह देख, बटन खोलकर अपना लहू के तरबतर सीना दिखाती हैं। यह ये सब घाव इसी के किए हुए हैं। मैं इन घावों के घावों से कब का मार मर चुका होता, लेकिन मैं सिर्फ इसे मारने के लिए जिंदा हूँ। इसे मारने बिना मैं नहीं मरूंगा। बिशनी, तू बात क्यों नहीं समझता? मैं इसकी माँ हूँ, मैं इसे अच्छी तरह जानती हूँ। यह किसी दुश्मनी से लड़ाई में नहीं गया, इसे मैंने लड़ाई में भेजा था। इसकी बहन अब बियाहने खरा बियाहने जोग हो गई है। छः महीने साल में हमें इसका ब्याह करना है। हमारे घर की हालत बहुत ख़राब है। अगर लड़के अगर लड़की के ब्याह की चिंता न होती तो हम लोग आधा पेट खा कर रह लेते, पर मैं अभी इसे लड़ाई पर नहीं भेजती। इस लड़ाई के सिवा घर में कोई कमाने वाली नहीं है। मैंने सोचा था कि लड़की ब्याही जाएगी तो फिर इसे लड़ाई पर न जाने दूंगी, पर मैं इसका भी ब्याह कर दूंगी और इसे अपने पास घर में रखूंगी। मुझे क्या पता था कि लड़ाई में जाकर इसकी यह हालत हो जाएगी। आज यह इस हाल में घर आया है। मैं इसे आज अपने से कैसे अलग कर सकती हूँ? इसकी जगह तू होता तो तेरी माँ तुझे अपने से अलग होने देती। सिपाही, मेरी माँ, जरा सा हंसकर, मेरी माँ।
मेरी माँ पागल हो गई है, वह रोज मेरी मौत का इंतजार करती हैं। वह हंसकर कहती हैं कि थोड़े दिनों में मेरे बेटे की लाश घर जाएगी आएगी। मेरी बीवी ने अभी से विवाह का स्वांग बना लिया है। उसने मुझे लिखा है कि जिस दिन वह मेरे मरने की खबर सुनेगी सुनेगी उस दिन गले में फांसी लगाकर मर जाएगी। उसके पेट में छह महीने का बच्चा है, उसके हाथ उसके साथ ही वह भी मर जाएगा। फिर से सीना खोलकर दिखाता है और तेरे लड़के ने देख मेरा क्या हाल किया है। यह अभी भी मेरे खून का प्यासा है। इसकी आंखों को देख, इसकी आंखों में तुझे वहशियाना चमक दिखाई नहीं देती। बिशनी, नहीं नहीं, इसकी आंखें ऐसी नहीं हैं। इस समय इसकी आंखें ऐसी लगती हैं पर इनका असली रंग ऐसा नहीं है। सिपाही, तू इसकी आंखों का रंग नहीं पहचानती, तू इसकी माँ है पर तू इस रंग का मतलब नहीं जानती। इसकी आंखों में दुश्मनी है, जब तक मैं सामने हूँ इसकी आंखों का रंग नहीं बदलेगा। देख यह कैसे आंखों में खून भर कर मुझे देख रहा है। मानक सहसा अपने को झटकार कर उठ खड़ा होता है। मानक जो था वो अपने को झटकार कर खड़ा हो गया। वह सिपाही का गला दबाने के लिए उस पर झपटना चाहता है, पर सिपाही झट से बंदूक का कुंदा फिर तान देता है। बिशनी जल्दी से बंदूक के कुंदे के आगे आ जाती है। बिशनी कहती है, नहीं, तू इसे नहीं मारेगा, तुझे तेरी माँ की सौगंध, तू इसे नहीं मारेगा। सिपाही, मैं इसे नहीं मारूंगा तो यह मुझे मार देगा। तू यही चाहती है? बिशनी, नहीं, यह तुझे नहीं मारेगा, मैं इसकी माँ हूँ, मैं इसे जानती हूँ, यह तुझे कभी नहीं मारेगा। मानक वीभत्स स्वर में, मैं इसे नहीं मारूंगा। रौद्र भाव से आगे बढ़ता हुआ, नहीं, मैं इसे जरूर मारूंगा और मैं अभी इसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। आगे बढ़कर सिपाही को धक्का देता है, जिसे वह लड़खड़ा कर पीछे गिर जाता है और बंदूक उठा लेता है और उसका कुंदा सिपाही के सीने की ओर तान देता है। मैं वहशी हूँ, मैं जानवर हूँ, मैं वहशी और जानवर से भी बढ़कर हूँ। इस तरह मेरी तरफ क्यों देख रहा है? उठ, उठकर मुझे ठोकर लगा। उसी तरह हंसता है जैसे वह सिपाही हंस रहा था। बिशनी जल्दी से बंदूक के कुंदे के सामने आ जाती है। बिशनी, नहीं मानक, तू इसे नहीं मारेगा। यह भी हमारी तरह गरीब आदमी है। इसकी माँ इसके पीछे रो रो कर पागल हो गई है। इसके घर में बच्चा होने वाला है। वह यह मर गया तो उसकी बीवी फांसी लगाकर मर जाएगी। मानक बिशनी को झटकार कर बीच से हटा देता है। मानक, मैं इसे नहीं छोड़ूंगा, यह दुश्मन है, मैं इसको अभी मार दूंगा, अभी यहीं।
बिशनी, नहीं मानक, तू इसे नहीं मारेगा। फिर बीच में आने का प्रयत्न करती है पर मानक उसे फिर झटकार कर हटा देती है। बिशनी चारपाई पर गिरकर हाथों में मुंह छिपा लेता है। सिपाही पार्श्व की ओर हटता है। मानक उसके साथ आगे बढ़ता है। मैं इसे अभी मार दूंगा, अभी इसकी बेट बोटी बोटी अलग कर दूंगा। सिपाही और मानक की आकृतियां धीरे धीरे पार्श्व में जाकर विलीन हो जाती हैं। बिशनी हाथों हाथों में मुंह छिपाए हुए चिल्ला उठती है। मतलब सिपाही और मानक की आकृतियां धीरे धीरे छिप जाता है। मानक मानक। एक साथ चार छह गोलियां चलने और उसके साथ सिपाही के कराहने का शब्द सुनाई देता है। सहसा खामोशी छा जाती है। बिशनी उसी तरह चिल्लाती है, मानक मानक। मुन्नी जल्दी से करवट बदल कर उठ बैठती है। मुन्नी घबराए हुए स्वर में, माँ। बिशनी उसी तरह, मानक। मुन्नी जल्दी से उठकर डिबरी जला देती है। प्रकाश का रंग हल्के नीले से फिर नी, फिर पीला हो जाता है। मुन्नी बिशनी की चारपाई पर जा बैठती है। मुन्नी, क्या बात है, क्या बात है माँ? बिशनी आंखों से हाथ हटाकर चुंधियाई सी नजरों से चारों ओर देखती है। बिशनी कुछ खोजती सी, मानक। मुन्नी, तुम रोज भैया के ही सपने देखती हो माँ। मैंने तुमसे कहा था अगले मंगल को भैया चिट्ठी जरूर आएगी, भैया की चिट्ठी जरूर आएगी। बिशनी जैसे आत्मगत, चिट्ठी आएगी ही आएगी। और वह आप। मुन्नी, और वह भी अपने आप। मुन्नी, थोड़े दिनों में भैया आप भी आएंगे। तुम आप ही कहती थी कि वे जल्दी आएंगे और तेरे लिए करे और चूड़ियाँ लाएंगे। बिशनी, करे और चूड़ियाँ? ओ मुन्नी उसे अपने साथ सटा लेती हैं और आंखों से टप टप पानी बरसने लगता है। मुन्नी, भैया मेरे लिए जो करे लाएंगे वे तारों और बातों के करों से भी अच्छे होंगे न माँ? बिशनी आंखें के आंखें बंद करके नकारात्मक भाव से सिर हिलाती हैं पर शीघ्र ही अपने को संभाल लेती हैं। बिशनी, हाँ बेटी, तेरे करे सबके करों से अच्छे होंगे। मुन्नी, सच्चे सूचे मोतियों के करे होंगे न माँ? बिशनी, हाँ बेटी, सूचे मोतियों के करे। उसका माथा चूमकर उसे अलग हटा देती हैं। अब सो जा, अभी बहुत रात बाकी है। मुन्नी अपनी चारपाई पर चली जाती है। बिशनी उठकर डिबरी बुझा देती है। उसके डिबरी बुझाते ही गहरा अंधेरा छा जाता है। अंधेरा में बिशनी के बुद बुद बुदबुदाने का स्वर सुनाई देते हैं। तातीवाना लगाए पार ब्राह्मण सहाय, राखन हारे राखिया प्रभु व्याधि मिटाए। तो आज के लिए इतना ही रहने दो दोस्तों, फिर हम मिलेंगे अगले।